धर्मशाला में सेंट्रल यूनिवर्सिटी के मुद्दे पर अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद ने सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। एबीवीपी सेंट्रल यूनिवर्सिटी के लिए आंदोलन शुरू करेगी, जिसके तहत जिला प्रशासन के माध्यम से ज्ञापन भी भेजे जाएँगे। एबीवीपी धर्मशाला के विधायक कांगड़ा संसदीय क्षेत्र के सांसद द्वारा केंद्रीय विश्वविद्यालय मामले में आवाज बुलंद न करने पर उनका घेराव भी करेगी। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद का कहना है कि जरूरत पड़ी तो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर का भी घेराव किया जा सकता है। एबीवीपी का कहना है कि भाजपा नेता प्रदेश व केंद्र में भाजपा सरकार होने के बावजूद डबल इंजन की ताकत से प्रदेश के विकास की बात तो कर रहे हैं, लेकिन सेंट्रल यूनिवर्सिटी के मुद्दे पर यह डबल इंजन फेल हो रहा है। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के जिला संयोजक अभिषेक राणा ने कहा कि एबीवीपी वर्ष 2009 से केंद्रीय विश्वविद्यालय के मुद्दे पर लड़ाई लड़ती आ रही है, चाहे कोई भी सरकार क्यों न हो। राजनीतिक दलों द्वारा चुनावी समय में सेंट्रल यूनिवर्सिटी का मुद्दा उछाला जाता है, लेकिन सरकार बनने के बाद इसे नजरअंदाज किया जाता है। उन्होंने कहा कि एबीवीपी आंदोलन शुरू करेगी, जिसके तहत विधायक, सांसद और प्रदेश सरकार को घेरने का काम किया जाएगा ताकि सेंट्रल यूनिवर्सिटी का निर्माण जल्द हो सके।
आप सभी के समक्ष है कि विद्यार्थी परिषद केंद्रीय विश्वविद्यालय के मुद्दे को किस तरह से 2009 से लड़ाई लड़ रहा है, चाहे वो वर्तमान की सरकार के साथ की बात हो, चाहे वो पिछले सरकार की बात हो, किस तरह से केंद्रीय विश्वविद्यालय के मुद्दे का शोषण व हनन सरकारें करती आई हैं, वो अपने इलेक्शन के टाइम इस मुद्दे को बढ़ चढ़कर आगे लगाने का काम करती आई हैं। जी, केंद्रीय विश्वविद्यालय हमारे हिमाचल प्रदेश और जिला कांगड़ा के लिए बहुत अच्छी सौगात थी, परंतु मुझे नहीं लगता कि सरकारें इसको बनाने में ज़्यादा रुचि दिखा रही हैं। केंद्रीय विश्वविद्यालय हमारे जैसे छात्रों के लिए जो यहाँ के हिमाचल के स्थायी निवासी हैं, जो बाहर जाकर नहीं पढ़ सकते, उनके लिए एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी थी, परंतु सरकारों ने इसका हनन करने का काम किया है। विद्यार्थी परिषद कल से ही अपना आंदोलन एक कड़े रुख के साथ अपनाने वाली है। कल से ही वो यहाँ के जो स्थानीय विधायक हैं, चाहे वो यहाँ के एमपी हैं, चाहे वो हमारी हिमाचल की सरकार है, उन्हें घेरने का काम करेगी, अपने आंदोलन को एक रफ्तार देगी ताकि केंद्रीय विश्वविद्यालय का जल्द से जल्द निर्माण किया जा सके। ही जो हमारे यहाँ के स्थानीय विधायक है, चाहे एमपी है, चाहे यहाँ पर हमारे डीसी के माध्यम से है, उनका घेराव करके उन्हें ज्ञापन देके अपना रुख स्पष्ट करेगा कि अगर इसकी हमारी मांग को 15 या 20 दिन के अंदर जिस तरह से हमने नोडल ऑफिसर से मिलकर अपनी बात कही थी, उनसे बात की थी कि हमारे इस विश्वविद्यालय का मुद्दा कहाँ तक पहुँचा है, तो उन्हें उन्हें हमें सब जो जानकारी है, जो फाइल क्लियरेंस की है, चाहे वो ज़मीन क्लियरेंस की है, चाहे वो किसी भी तरह का मुद्दा है, उन्होंने हमारे सामने समक्ष रखा था और वो फाइल मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट को गई हुई है। तो उन्होंने कहा था कि 15 से आने वाले 20 दिनों में जल्द से जल्द इस फाइल का निवारण होगा। तो अभी देखते हैं जी कल से किस तरह से जो हमारा आंदोलन शुरू होगा वो आप सभी के समक्ष रहेगा।
ये जो बात कहते आए हैं कि जो केंद्र में भी भाजपा सरकार है और हिमाचल में भी भाजपा सरकार है, जो ये केंद्रीय विश्वविद्यालय का काम जो वहाँ पर होना चाहिए था वो बिल्कुल ही मुझे लगता है कहीं ना कहीं ज़ीरो पर ही अभी तक रुका हुआ है। सरकारें इन्हें काम करने में मुझे लगता है कि कुछ रुचि उनकी खास नहीं है। सिर्फ केंद्रीय विश्वविद्यालय का मुद्दा सिर्फ उन्होंने इस बात के लिए रखा है कि जब इलेक्शन आएंगे तो इस मुद्दे को बड़े-बड़े बैनरों में लोगों के समक्ष रख के, छात्रों के समक्ष रख के वोट बैंक की राजनीति करने का काम करेंगे। सिर्फ मुझे लगता है कि नेताओं ने यही काम रखा है इस केंद्रीय विश्वविद्यालय के लिए।